नमस्कार साथियों, और आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करते हैं मित्रों आप लोग बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपनी पढ़ाई में व्यस्त होंगे। क्योंकि अब चुनाव के साथ साथ वैकेंसियां भी आ रही हैं, तो वैकेंसियों के आने पर हम लोगों को अपने पूरी ताकत से लग जानी है अपनी तैयारी में। तो साथियों, आज हम लोग इसी तैयारी की श्रेणी में ही, हम लोग श्रृंखला में ही आगे बढ़ रहे हैं और आज हम लोग टेस्ट का जो प्रैक्टिस सेट है TGT PGT का, वह दूसरा प्रैक्टिस सेट हम लोग सॉल्व करने का प्रयास करने चल रहे हैं, जिसमें कि ये ऑफलाइन जो टेस्ट हुआ है उसी का सॉल्व हम दे रहे हैं। ऑफलाइन टेस्ट जो होता है उसमें 125 प्रश्न होते हैं, जिनको एक साथ में सॉल्व करवाना थोड़ा मुश्किल है, क्योंकि वीडियो लंबा हो जाएगा, ना तो आप देखने की इच्छा रखेंगे और ना तो उतने टाइम तक लगातार सॉल्व करवाने में ही इच्छा लगती है, क्योंकि उसको अगर एक ही वीडियो में सॉल्व करवाया जाए तो बहुत तेज़ी से खींचना पड़ेगा और उसका कोई मतलब नहीं निकलता है। इसलिए हम इसको दो पार्ट में लेकर के आ रहे हैं। हर संडे को टेस्ट होगा और उस टेस्ट को हम आपको इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपके Gyanalay चैनल पर प्रोवाइड करवाएंगे। तो इस जो वीडियो को आप अगर पाना चाहते हैं तो अभी भी अगर Gyanalay चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आपको जो ये ऑफलाइन टेस्ट हुआ हो वो आपको ऑनलाइन पूरा व्याख्या के साथ में मिल जाए। ठीक है साथियों, तो चलिए आज स्टार्ट करते हैं हम लोग अपना जो ये टेस्ट का दूसरा वीडियो है उसको। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं, ये है वो संस्था जहाँ पे इलाहाबाद में ये ऑफलाइन में टेस्ट हुआ है या टेस्ट होता है। और इसके अलावा ये आप देख सकते हैं एड्रेस वगैरह जो कुछ भी है। और यहाँ पे नीचे आप देख सकते हैं हमको यहाँ पे ये, और आगे अगर आप आते हैं तो ये सब्जेक्ट कोड है, टाइमिंग दिया गया है और मैक्सिमम मार्क दिया गया है, ये सब रजिस्ट्रेशन नंबर दिया गया है। टेस्ट का उद्देश्य क्या होना चाहिए, हमने यही रखा है कि ज़्यादा से ज़्यादा आपको नए प्रश्न दिए जाएं, जिससे आपकी पहुंच उन प्रश्नों तक पहुंच हो सके जिससे कि आप अभी भी छूट रहे हैं। तो ये जैसा कि ये मेरी लाइन है, इस पे हमने लिख दिया है। यहाँ पे ऑफलाइन क्लास की कुछ विशेषताएं दी गई हैं। यहाँ पे फिर से आपसे कह रहे हैं कि ये आपका चैनल है, इसे आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए, क्योंकि यहाँ पर आपको हर हफ्ते दो वीडियो जरूर मिलेंगे और वो भी TGT PGT लेवल का मिलेगा। और इसमें जो क्वेश्चन है उसको आप देख सकते हैं साथियों, पहले वीडियो को देखें और इसमें जो भी दिए गए हैं क्वेश्चन उसको सॉल्व करें और इसके बाद ही उसका आंसर देखने का प्रयास करें, और इससे आपको पता चलेगा कि आप कितना प्रश्न सही कर पा रहे हैं इन 125 प्रश्नों में। तो चलिए आज हम लोग सॉल्व करते हैं अपना दूसरा जो हम लोगों का वीडियो है। इसमें हम लोगों ने इसके पहले तिरसठ क्वेश्चन सॉल्व कर लिया है। आज हम लोगों का टारगेट होगा चौंसठ क्वेश्चन से जो भी आगे हैं वे प्रश्न। तो चौंसठ नंबर का क्वेश्चन जैसा कि आपके सामने आ चुका है, यहाँ पे दिया गया है जनसंख्या विभव की संकल्पना का विकास निम्नांकित में से निम्नांकित में से किस विद्वान ने किया? तो जनसंख्या विभव से संबंधित सिद्धांत की व्याख्या अगर देखेंगे आप तो यहाँ पे टाइबर ने किया, टाइबर व जेलेंस्की ने किया, या क्लार्क व डैमको ने किया, या जेम्स जोन्स ने किया, या स्टीवर्ट और वर्न ने किया। तो इसमें अगर आप देखेंगे साथियों तो इसका उत्तर आपको मिल जाता है डी। यहाँ पे डी प्रश्न जो है ये, सॉरी डी आंसर जो है ये ही आपका राइट आंसर है। ठीक है, आगे अगर हम लोग चलते हैं, थोड़ा सा इसको हम कम कर लेते हैं, मोटा है मार्कर। यहाँ पे आप देखिएगा क्रिस्टालर सिद्धांत के अनुसार केंद्रीय स्थान के बराबर सेवन, के बराबर सेवन पदानुक्रम का निर्धारण किस नियम के अनुसार होता है? तो यहाँ पे दिया गया बाजार, परिवहन, बाजार एवं परिवहन दोनों, प्रशासन। तो इसमें आप जानते हैं साथियों कि अगर के बराबर यहाँ पे थ्री की बात की जाए तो वो बाजार हो जाता है, परिवहन की बात की जाए तो के बराबर फोर होता है, बाजार एवं परिवहन अगर आप देखते हैं तो थ्री और फोर होता है, प्रशासन की बात अगर की जाए तो के बराबर सेवन होता है। तो इसका आपका जो प्रश्न है वो यही है कि के बराबर सेवन किसके संबंधित है, तो यहाँ पे आपका प्रशासन हो जाएगा आंसर साथियों। आगे हम लोग चलते हैं, नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने है, जनसंख्या वृद्धि के लॉजिस्टिक वक्र सिद्धांत को प्रतिपादित किया था, तो किसने किया था? लैंड सैंडलर ने किया था या डबल डे ने किया था? यहाँ पे दिया गया है द कैस्टो और इसके बाद पर्ल रीड। इसके अलावा अगर आप देखेंगे कि ये लॉजिस्टिक वक्र सिद्धांत में ये है क्या, वक्र सिद्धांत, लॉजिस्टिक वक्र सिद्धांत ये है क्या, तो इसमें यहाँ पर पहले आप ये बताइएगा कि इसको दिया किसने था। तो इसको जो दिया था ये पर्ल रीड ने दिया था। ये सिद्धांत क्या है, अगर सिद्धांत की बात करते हैं तो इसमें ये कहा गया है साथियों कि जनसंख्या जो है, जनसंख्या ये घनत्व के बढ़ने के साथ साथ वृद्धि दर, वृद्धि दर ये घटती जाती है। यानी कि अगर से कोई क्षेत्र है, यहाँ पे जनसंख्या बढ़ रही है और बढ़ते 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 काफ़ी ज़्यादा जनसंख्या घनत्व यहाँ पे हो गया है, तो यहाँ पे इसका जो डेंसिटी है ये अगर बढ़ा है तो ये वृद्धि दर जो होगा वो कम होता जाएगा। यही है लॉजिस्टिक वक्र सिद्धांत। आगे आप देखेंगे अगर तो निम्नलिखित में से कौन इस कथन का प्रणेता था? कहीं भी आवश्यकताएं नहीं हैं वरन संभावनाएं हैं, और मनुष्य इन संभावनाओं के स्वामी के रूप में उनके उपयोग का निर्णायक है, जिसने मानव भूगोल को दिशा दी। तो यहाँ पर आप ध्यान दीजिएगा साथियों, ये जो सिद्धांत है या ये जो लाइन है ये संभववाद से संबंधित है। ये किससे संबंधित है? संभववाद से संबंधित है। और इसमें जो ये लाइन दी गई है वो एल फेब्रे के द्वारा दी गई है।
यल फेबरे के द्वारा ये लाइन दी गई साथियों, और इन्होंने जो कि आप देखेंगे इतिहासकार फेबरे ने जो है संभववाद शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया था। किसका? संभववाद शब्द का, संभववाद शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग अगर देखते हैं तो वह किसने किया था? फेबरे ने किया था। तो इस तरह से ये आप देख सकते हैं, इसका आंसर हो जाएगा। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न है आपके सामने, मानव प्रदेशों की संकल्पना को प्रतिपादित किसने किया था? मानव प्रदेश की संकल्पना अगर आप देखते हैं साथियों तो इसको पी एम राक्सबी ने किया था। किसने किया था? पी एम राक्सबी ने किया था। अगला प्रश्न है, अल मसूदी ने निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक नहीं लिखी थी? किताब नुराज अल दहाब, किताब अखबार अल जमान, कानून अल कानून अल मसूदी, किताब अल औसत। तो इसमें ध्यान दीजिएगा साथियों, ये जो अल मसूदी महोदय हैं इनके नाम पर ही ये किताब है अल कानून अल मसूदी, अल कानून अल मसूदी। और ये किताब जो लिखा गया है ये है अल बरूनी, किसके द्वारा? अल बरूनी के द्वारा लिखा गया है। तो इस तरह से ये पुस्तक इन्हीं के नाम पर है, तो इस वजह से लोगों को भ्रम उत्पन्न हो जाता है कि ये अल मसूदी का ही पुस्तक होगा, इसीलिए यह बहुत ज़्यादा पूछा जाता है आयोग के द्वारा। तो इसको आप याद रखिएगा साथियों, इसका प्रश्न का आंसर आपका हो जाएगा सी। आगे देखिएगा, सात सत्तर नंबर आपका है, भू राजनीतिक या जियोपॉलिटिक्स शब्द किसके द्वारा सृजित किया गया था? हाउसोफर, केजेलन, रेटजेल या मैकिंडर। तो इसमें सत्तर नंबर में अगर आप देखेंगे साथियों, ये के जेलन ने किया था, जो कि ये स्वीडन के विद्वान थे। आगे देखिएगा, निम्नलिखित विद्वानों में किसने कहा कि ज्यामितीय भूगोल की भाषा है? यानी ज्यामिति क्या है? भूगोल की भाषा है। यह किसने कहा था? या टी हैंगरस्टैंड ने कहा, या पीटर हैंगर ने कहा, या बी जे एल वेरी ने कहा, या विलियम बुंगी ने कहा। तो ज्यामिति भूगोल की भाषा है, यह किसने कहा था साथियों? तो इसमें आप देखेंगे कि डब्ल्यू विलियम यानी कि बुंगी ने कहा था। अगला प्रश्न है सुमेल करने का, यहाँ पे दिया गया है भूगोलवेत्ता और इसके बाद दिया गया है देश। तो जैसा कि अभी ही अभी हम लोगों ने देखा, ऊपर जो दिया गया है जेलन सिक, ये जो है जेलन का, तो इन्होंने अगर देखा जाए तो ये कहाँ के हैं? ये स्वीडन के हैं। इसको थोड़ा सा हम लोग जूम कम करते हैं। अब जूम ये कहाँ से कम होगा? जूम जूम कम होगा यहाँ से, और कम करते हैं।
बहुत ज़्यादा छोटा हो रहा है। अब यहाँ पे आप लोग देखने का प्रयास करिएगा साथियों, ये आपके सामने आ गया है। इसको थोड़ा सा और बड़ा कर लेते हैं, अपने आप जो है हम लोग ऑप्शन चूज कर लेंगे कि कौन सा इसमें है, नंबर हम लोग बना लेंगे। यहाँ पे अब थोड़ा सा दिख रहा है। अब यहाँ देखिएगा साथियों कि आपका जो ये मिल रहा है प्रश्न, इस प्रश्न का हमने कहा जेलेन जो है, जेलेंस्की जी जो कि कह सकते हैं आप, ये अभी हमने जो ऊपर पढ़ा ये कहाँ के हैं, ये स्वीडन के हैं। यानी कि चौथे नंबर पर अगर आप देखते हैं तो ये कौन से हैं, चौथे नंबर पर पहले हैं। आगे देखते हैं, अगर से मैकिंडर की बात करते हैं तो ये ब्रिटेन के हैं, यानी कि दूसरे नंबर पर जो अगर देखते हैं आप तो ये चौथे पे जा रहे हैं, चौथे पे जा रहे हैं, यानी कि बी पे चौथा हो जा रहा है। स्पाइक मैन को अगर आप देखते हैं तो स्पाइक मैन कहाँ के हैं साथियों, ये हैं यूएसए के। कहाँ के हैं, ये हैं यूएसए के हैं। बीच में ये तोड़ दे रहा है इसीलिए नहीं हो रहा है। यहाँ पे आप देखेंगे ए का थर्ड हो जाता है तो वन का थर्ड हो जा रहा है, तो यहाँ पे थर्ड का क्या हो जाएगा, यहाँ पे तीन चार दो एक, यानी कि चौंतीस इक्कीस जहाँ पे होगा वही हम लोगों का आंसर होगा। आगे हम लोग देख लेते हैं इस ऑप्शन में, तो चौंतीस इक्कीस साथियों संयोग से पहले ही ऑप्शन में है। आगे हम लोग बढ़ते हैं, प्रादेशिक नियोजन की अवधारणा के संस्थापक निम्न में से कौन थे? तो प्रादेशिक जो नियोजन की अवधारणा है इसके संस्थापक पी गेडीज हैं या बी बेंटन मैकाय हैं या यम यम हासिम हैं या टी एन स्क्रेथ हैं। तो इसमें कौन सा हो जाएगा साथियों, तिहत्तर नंबर का जो आंसर होगा वह होगा साथियों बी। कौन सा, बी, बेंटन मैकाय। तो यहाँ चौहत्तर नंबर प्रश्न को अगर हम लोग देखते हैं साथियों तो इसमें दिया गया है कि निम्नलिखित राज्यों के गठन पर विचार कीजिए तथा इन्हें कालानुक्रम अनुसार व्यवस्थित कीजिए। यहाँ पे झारखंड दिया गया, तेलंगाना दिया गया, छत्तीसगढ़ दिया गया है, उत्तराखंड दिया गया है। इसमें से साथियों ये तीन राज्य जो हैं इनकी स्थापना हुई है 2000 में और वो भी नवंबर में। नवंबर में इसमें अगर आप देखेंगे तो ये जो झारखंड है इसकी स्थापना हुई 15 नवंबर को, छत्तीसगढ़ की स्थापना हुई 1 नवंबर को और उत्तराखंड की स्थापना हुई 9 नवंबर को। तो इस तरह से ये हो गए। इसके बाद आगे आता है तेलंगाना, इसकी स्थापना जो होती है 2014 में होती है। तो इस तरह से 2014 में इसकी स्थापना हुई है और इनकी 2000 में हुई है। तो 2000 में सबसे पहले कब किसका हुआ, तो तीसरे का हुआ है। तो तीसरा ऑप्शन यहाँ पे मिल रहा है और यहाँ पे मिल रहा है।
इसके अलावा आपका दूसरे नंबर पे आता है उत्तराखंड, यानी कि चौथा ऑप्शन। तो चौथा यहाँ पे नहीं है, यहाँ पे है। तो इस तरह से ये वाला आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है साथियों, आगे बढ़ते हैं हम लोग। नीचे दिया गया है निम्नलिखित मिट्टियों में से कौन शंकुधारी वनों में पाई जाती हैं? तो पॉडजॉल है, लेट्रोसॉल है, चेस्टनट है और चरनोजम है। तो इसमें जो पाई जाती है कौन सी पाई जाती होगी आप बताएं? पॉडजॉल। पॉडजॉल मिट्टी जो होती है यह पाई जाती है कहाँ पे? ये पाई जाती है शंकुधारी वनों में। नेक्स्ट है साथियों छिहत्तर नंबर, सियोग गोला दर्रा निम्नलिखित में से किस नदी द्वारा निर्मित किया जाता है? सिंधु नदी, तीस्ता नदी और लघु हिमालय से या ब्रह्मपुत्र नदी द्वारा। तो किसके द्वारा निर्मित किया जाता है साथियों? तो यह निर्मित किया जाता है तीस्ता नदी द्वारा। आगे हम लोग देखते हैं, उडगमंडलम यानी ऊंटी में बसाव पैटर्न किस प्रकार का है? निहारिका रूपी है, वृत्तीय रूपी है, सीढ़ीनुमा है या तारा रूप रूपी है? तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा साथियों, जैसे कोई भी पर्वत है, ये ये जो है ये पर्वत ही है उडगमंडलम ऊंटी, ऊंटी क्या है? पर्वतीय क्षेत्र है। तो यहाँ पे जो भी बसाव होगा वह इस रूप में ही मिलेगा, यानी कि किस रूप में? सीढ़ीदार रूप में मिलेगा। तो यहाँ पे सीढ़ीदार दिया गया है सी ऑप्शन में, तो आपका सी ऑप्शन सही होगा। निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य को लाल नदी और नीली पहाड़ियों की भूमि के नाम से जाना जाता है? उत्तराखंड, मेघालय, असम और अरुणाचल प्रदेश। तो इसमें असम को किस नाम से जाना जाता है? लाल नदी और नीली पहाड़ी के नाम से जाना जाता है। यहाँ पे साथियों असम में अगर आप देखेंगे ब्रह्मपुत्र नदी द्वारा माजुली द्वीप का निर्माण किया जाता है। किसका नाम, किसका? माजुली द्वीप का निर्माण किया जाता है। और ये जो द्वीप है यह विश्व का सबसे बड़ा नदी निर्मित द्वीप है। ठीक है, आगे देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र कोयला उत्खनन हेतु प्रसिद्ध है? केपयार्क, कारागांडा या फिर जो है किरकुक और ट्रांसवाल। तो इन क्षेत्रों में अगर आप देखेंगे साथियों, जैसे केपयार्क हो गया, केपयार्क को अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे मैग्नीज मिलता है। क्या मिलता है? मैग्नीज मिलता है। और ये है कहाँ पे? ऑस्ट्रेलिया में। इसके अलावा अगर किरकुक को देखते हैं तो किरकुक साथियों यहाँ पे तेल मिलता है। क्या मिलता है? तेल। और कहाँ पे है ये? इराक में है। कहाँ पर? इराक में है। ट्रांसवाल की अगर बात करते हैं तो ये जो है सोने की खदान है। क्या है? सोने की खदान है। और ये कहाँ पे है? ये है आपका दक्षिण अफ्रीका में है। कहाँ पे है? दक्षिण अफ्रीका में है। कारागंडा की बात करें तो ये कारागंडा जो है ये आपका मिलता है कोयला, और ये कहाँ पे स्थित है? तो ये स्थित है कजाकिस्तान में। तो इस तरह से कोयला की बात कर रहा है और कोयला ये भी है, तो ये आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। आगे देखिएगा, किस क्षेत्र में कपास की कृषि एवं उत्पादन नहीं होता है? यहाँ पे विदर्भ दिया गया है, मालवा दिया गया है, मराठवाड़ा दिया गया है और मैसूर दिया गया है। चारों में से कौन सा सही होगा? तो ये जो तीन है साथियों, विदर्भ, मालवा और मराठवाड़ा, ये लगभग लगभग सभी जगहों पे काली मिट्टी पाई जाती है। यहाँ पर भी काली मिट्टी पाई जाती है और यहाँ पर भी काली मिट्टी पाई जाती है। लेकिन इसमें अगर देखेंगे आप साथियों मैसूर वाले क्षेत्र में, तो यहाँ पर लाल मृदा मृदा पाई जाती है। कौन सी? लाल मृदा पाई जाती है। और इसके लिए कपास के लिए क्या जरूरी होता है? काली मिट्टी की। तो इन क्षेत्रों में कुछ ना कुछ हद तक यहाँ पे काली मृदा मिलती है, लेकिन ये लाल मृदा वाला क्षेत्र है, तो इसलिए यही आपका हो जाएगा उत्तर कि यहाँ पे उत्पादन नहीं होता है। पशुपालन का महत्वपूर्ण स्थान होता है मिश्रित कृषि में, गहन निर्वाहक कृषि में, या बागानी कृषि में, या स्थानांतरित कृषि में। तो साथियों जैसा कि आपको पता भी है कि मिश्रित कृषि उस कृषि को कहते हैं जिसमें कृषि के साथ साथ यानी कि आप फसलों के उत्पादन करें और उसके साथ साथ पशुपालन भी करें, तो वह कृषि मिश्रित कृषि कहलाती है। तो पशुपालन का महत्वपूर्ण स्थान मिश्रित कृषि में ही होता है। आगे देखेंगे, निम्नलिखित में से चावल के वर्गीकरण का एक प्रकार कौन सा नहीं है? जैपोनिका इंडिका, मैक्सिकन और यूक्रेनियन, जर्मेनियन और नॉर्वेजियन, मलायन और श्रीलंकायन। तो इसमें से क्या कह रहा है, कौन सा एक प्रकार अच्छा प्रकार है? तो इसमें से अगर बयासी नंबर का देखेंगे, जैपोनिका और इंडिका, ये दोनों ही प्रकार हैं, लेकिन इधर के जितने भी हैं ये नहीं हैं। ठीक है, आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से किस पंचवर्षीय योजना के दौरान भारत सरकार ने कृषि योजना के क्षेत्र ये दृष्टिकोण अपनाया? इसमें से क्षेत्रीय दृष्टिकोण जो अपनाया गया था साथियों आपका, तो ये आठवें पंचवर्षीय योजना में अपनाया गया था। पुनः कूट वाला ही है, यहाँ पे क्या दिया गया है, स्थलाकृति है और एजेंट है। चलिए ठीक है, हम लोग इसे ही मिला लिया करेंगे। इसमें अरेत कह रहा है, अरेत किससे निर्मित होता है साथियों? तो अरेत को अगर आप देखेंगे, जैसे ये है कोई भाग पर्वतीय और इस तरह से दांती नुमा जैसे आप देखेंगे कंघी के ऐसे होता है, तो इसी को क्या कहते हैं, इसी को अरेत कहते हैं। क्या कहते हैं? इसी को अरेत कहते हैं। तो अरेत का जो निर्माण होता है ये हिमानियों के द्वारा होता है। किसके द्वारा? हिमानी द्वारा होता है। तो यहाँ पे आपका हो जाएगा अरेत या तीक्ष्ण कटक हिमानी द्वारा, यानी कि पहले का आपका मिल जाता है दूसरा। और पोलजे, पोलजे की अगर बात करते हैं तो यह भूमिगत जल के द्वारा निर्मित किया जाता है, यानी कि दूसरे का हो जाएगा तीसरा। यार्डंग की बात करते हैं तो यह पवनों द्वारा निर्मित किया जाता है, यानी कि सी का आपका हो जाएगा फोर। इसके बाद गार्ज की बात करें तो यह नदियों द्वारा निर्मित किया जाता है, तो इसका हो जाएगा एक, यानी कि तेईस इकतालीस। तेईस इकतालीस कहाँ पे है? पहले नंबर में ही तेईस इकतालीस आपका उत्तर मिल जाता है। तो इस तरह से आपका चौरासी का हो जाएगा ए। आगे देखिएगा, प्राइमेट सिटी के नियम की संकल्पना किसके द्वारा दी गई थी? प्राइमेट सिटी यानी कि जो है मार्क जेफरसन ने जो दिया था उसी की बात ये कर रहा है, तो इसको आप जानते हैं, बहुत आसान प्रश्न है। आगे हम लोग बढ़ते हैं प्राइमेट सिटी के बाद। अगर से इनकी बात करते हैं, प्राइमेट सिटी जो कि दिया इन्होंने दिया मार्क जेफरसन ने, लेकिन अगर हंटिंगटन की बात करें, यहाँ पे हंटिंगटन, तो यह नियतिवादी थे। क्या थे? ये नियतिवादी थे और ये भी नियतिवादी ही थे। और क्रिस्टालर की बात करें तो क्रिस्टालर ने क्या दिया था? सिद्धांत दिया था केंद्रीय स्थल सिद्धांत। कब दिया था इन्होंने केंद्रीय स्थल सिद्धांत? तो इन्होंने दिया था 1933 में। कब दिया था? 1933 में। इनकी बात करते हैं कि कहाँ की हैं, तो एलन चर्चिल सैम्पुल हैं यूएसए की, एकमात्र महिला जो कि भूगोलवेत्ता और नियतिवादी। आगे हम लोग देखते हैं साथियों, नेक्स्ट प्रश्न, निम्नांकित में से किस लेखक ने भारतीय प्रजातियों का वर्गीकरण किया था? तो भारतीय प्रजातियों के वर्गीकरण को अगर आप देखेंगे साथियों तो ये हैं आपके सर हर्बर्ट रिजले ने। किसने किया था? सर हर्बर्ट रिजले ने किया था भारतीय प्रजातियों का वर्गीकरण। हंटिंगटन नियतवादी है। ट्रिवार्था की अगर बात करते हैं तो इन्होंने जलवायु वर्गीकरण किया था। और इसके बाद आर एल सिंह की बात करें तो ये प्रादेशिक <clears throat> योजना में सिटी शब्द का प्रयोग किया था, सिटी रीजन का प्रयोग किया था। किसका? सिटी रीजन का प्रयोग किया था। जैसे आप देखते होंगे कि आपका जैसे राजधानी क्षेत्र है तो राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र, दिल्ली तो अलग है, लेकिन राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र की बात कर दिया जाता है तो दिल्ली के अगल बगल के कई राज्य भी उसमें शामिल हो जाते हैं, उसके कई जिले भी शामिल हो जाते हैं। हिमानी के बारे में कह रहा, सात तृण गिरिका का संबंध किससे होता है? हिमानी स्थलाकृति से या तटीय स्थलाकृति से या काष्ठ स्थलाकृति से या परिहिमानी स्थलाकृति से। तो इसमें साथियों आप अगर देखेंगे तो ये जो होगा ये है आपका हिमानी स्थलाकृतियों से। और हिमानियों में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर मिलता क्या है, जैसे ध्रुवीय क्षेत्रों में देखेंगे आप, ध्रुवीय क्षेत्र में आपका मिलता है क्या, जमा हुआ बर्फ। जमा हुआ बर्फ जब यहाँ से धीरे धीरे हटता है तो बीच बीच में कुछ ऐसे ऐसे उभरे हुए भाग मिल जाते हैं, जो कि यहाँ पे इस वाले के क्षेत्रों में आप देखेंगे तो यहाँ सूखा पड़ता है, यानी कि जब ये जो है सूखा ना कहें हिमालय के छट जाता है तो ये दिखाई देने लगता है। जब यह दिखाई देने लगता है, यानी इस तरह से जब ये दिखाई देने लग जाएगा बीच बीच में, तो इस वाले भाग पर कुछ टाइम के बाद में घास या काई वगैरह जम जो है उगने लगता है, यानी कि तिनका, जिसे आप कहते हैं तिनका या घास, तो वो जो उग जाता है तो इस तरह से ये इस पर इस तरह से मिलने लगता है। जब ये घास वगैरह इस पर आ जाएगा तो इसको कहेंगे सातृण गिरिका। क्या कहेंगे? सातृण गिरिका। और अगर से यहां पर कुछ नहीं उगा है तो इसी को कहते हैं गिरिका। अब इस गिरिका और सातृण गिरिका में अगर आप देखेंगे साथियों तो अंतर केवल इतना है कि अगर यहाँ पे घास नहीं है तो ये गिरिका, अगर घास है तो सातृण गिरिका। अब गिरिका को याद कैसे किया जाए, जैसे आप जानते हैं कि गिरी मतलब होता है पर्वत, क्या होता है? पर्वत। और गिरी का अगर लगा दिया गया तो पर्वतों के जैसा जो होता है छोटा आकृति वाला। तो इसमें अगर देखेंगे हिमानी स्थलाकृति में होता है या तटीय स्थलाकृति में होता है या काष्ठ स्थलाकृति में होता है या परिहिमानी स्थलाकृति में होता है, तो ये हो जाएगा परिहिमानी स्थलाकृति। हिमानी स्थलाकृतियों का मतलब यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो हिमानी में नहीं होगा, हिमानी जहाँ पे बर्फ जमा हुआ पूरी तरह से वहां पे नहीं होगा, हिमानी के किनारे वाले ही स्थलाकृति में यह पाया जाता है। आगे देखिएगा, निम्नलिखित में से किस देश में जनसंख्या वृद्धिमान पुनः स्थापन स्तर पर पहुंच गई है? तो फ्रांस की जनसंख्या साथियों अपने पुनर्स्थापन स्तर पर पहुंच गई है, चीन, इराक और सूडान की अभी नहीं पहुंची है। किस वर्ष में विश्व की जनसंख्या एक अरब हुई थी? तो 1975 में या 1960 में या 1930 में या 1850 में? तो 1850 में विश्व की जनसंख्या एक अरब हो चुकी थी साथियों। आगे हम लोग देखते हैं, जनसंख्या के बढ़ते क्रम में नगरीय बस्तियों का निम्नलिखित में से कौन सा समूह सही क्रम में है? शहर, नगर, महानगर, सन्न नगर या नगर तब शहर तब सन नगर फिर महानगर।
फिर नगर, शहर, महानगर, सन्नगर या सन्नगर, नगर और फिर महानगर और फिर शहर। तो इसमें अगर आप देखेंगे साथियों तो सबसे पहले क्या होता है, नगर, फिर शहर, फिर महानगर, फिर सन्नगर। तो इस तरह से ये वाला आपका सही हो जाएगा सी। आगे बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने है, सूची से ही संबंधित है ये भी, तो इसको भी हम लोग ऐसे मिलाने का प्रयास करते हैं। Makers of modern geography, makers of modern geography को किसने लिखा था? तो यहाँ पे इसका जो आप देखेंगे मेकर्स ऑफ मॉडर्न Geography, तो ये आपका हो जाएगा तीसरा, आर ई डिकिंसन, यानी कि ए का थर्ड हो जाएगा। बी का अगर देखते हैं तो ऑल पॉसिबल वर्ल्ड, बी का क्या हो जाएगा साथियों, ऑल पॉसिबल वर्ल्ड का पी ई जेम्स, यानी कि इसका हो जाएगा आपका चौथा। सॉरी, एंथ्रोपोजियोग्राफी किसने लिखा है? रेटजेल ने लिखा है, इसको आप जानते हैं, वन हो गया। इसके बाद नेचर ऑफ जियोग्राफी हार्टशोर्न ने लिखा है, इसको भी आप जानते हैं। तो चार तीन तीन चार एक दो चौंतीस बारह, चौंतीस बारह आपका सी वाला आंसर सही हो जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? क्षेत्रीय भिन्नता अल्फ्रेड हेटनर की संकल्पना है, या भूदृश्य संकल्पना कार्ल ओसावर की है, या क्षेत्र वर्णन विवेचन ये रिच थोपेन की संकल्पना है, या पेज की संकल्पना कार्ल रिटर ने दिया। इनमें से कौन सा सही है साथियों? तो आप जब देखेंगे तो पेज की संकल्पना जो दिया है सही नहीं है, बाकी सभी के सभी ये सही है, तो ये वाला गलत है और इसी को आप देखेंगे तो ये आपका उत्तर हो जाएगा। अब बात आती है पेंच की संकल्पना दी है किसने था, तो इसके इसको दिया था किसने? ब्लांस ने दिया था। किसने दिया था? ब्लांस ने दिया था। आगे देखते हैं, प्रादेशिक नियोजन में ध्येय प्राप्ति मैट्रिक्स तकनीकों को किसने प्रतिपादित किया था? प्रादेशिक नियोजन में ध्येय प्राप्ति मैट्रिक्स तकनीकों को किसने प्रतिपादित किया था? तो चौरानवे का आंसर क्या हो जाएगा साथियों? मॉरिस हिल। आगे देखते हैं, टार्स की उत्पत्ति किस चट्टान में बहुतायत होती है? अवसादी चट्टान, आग्नेय चट्टान, कायांतरित चट्टान या इनमें से कोई नहीं। तो टार्स या इसी को कहते हैं साथियों कवेस्टा। क्या कहते हैं? टार्स या कवेस्टा। ये जो उत्पन्न होता है ये आग्नेय शैलों के द्वारा होता है। आगे देखिएगा, भौगोलिक वातावरण के प्रभाव पुस्तक किसने लिखी? अल्फ्रेड हेटनर ने, या मिस सेम्पुल ने, या डेविड हार्वे ने, या पीटर हैगेट ने? भौगोलिक वातावरण के प्रभाव किसने लिखा था साथियों? तो ये मिस सेम्पुल ने लिखा था। सेम्पुल की तीन पुस्तकें और हैं, जैसे आप देखेंगे जियोग्राफिकल कंडीशन इट्स इट्स सिंपल की कुछ और पुस्तकें हैं साथियों, जैसे आप देखेंगे अमेरिका का इतिहास एवं इसकी भौगोलिक दशाएं, इसके अलावा भौगोलिक वातावरण के प्रभाव और इसके अलावा भूमध्य सागरीय प्रदेश का भूगोल, ये तीन पुस्तक इनकी और हैं। भूगोल के मानववादी विचारधारा के प्रतिपादक कौन है? तो मानववादी भूगोल के जो प्रतिपादक हैं वह आपके वालपर्ट हैं या तुआन हैं या किर्क हैं या हार्वे हैं। तो ये आपका उत्तर हो जाएंगे तुआन, यूफी तुआन है। आगे देखिएगा, अम्ल वर्षा किस कारण से होती है? वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की अधिकता जब होती है तब होती है, या वर्षण द्वारा सल्फ्यूरिक एसिड का प्रक्षालन प्रवाह होने लगता है तब होता है, या उष्णकटिबंधीय वनों से ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन से होता है, या वायुमंडल में गैसों के संयोजन में असाधारण भिन्नता से होता है। तो इसको अगर आप देखेंगे साथियों तो यहाँ पर आपका उत्तर हो जाता है सल्फ्यूरिक एसिड वाला। ये सल्फ्यूरिक एसिड का अगर आप देखते हैं जो कि वाहनों के द्वारा निकलता है सल्फर डाइऑक्साइड और nitrous nitrogen oxide, sulphur dioxide और नाइट्रोजन ऑक्साइड, इन दोनों के संयोग से ही ये क्या बनता है, सल्फ्यूरिक एसिड बन जाता है। और उसी का बारिश के साथ में नीचे आना क्या कहलाता है, एसिड रेन। आगे देखिएगा, शाक भक्षी और मांस भक्षी पशुओं जैसे कि शेर, गीदड़ और लकड़बग्घा की विशाल संख्या कहाँ पाई जाती है? विषुवतीय वर्षा वनों में, टैगा में, ब्राजील कंपोज में या अफ्रीका के सवाना प्रदेश में। तो इसका उत्तर आपका हो जाएगा अफ्रीका के सवाना प्रदेश में। थोड़ा सा हम लोग फास्ट चलते हैं क्योंकि टाइम ज्यादा हो जा रहा है। विभिन्न पदों में कितने प्रतिशत जल के अंश पाए जाते हैं? 40 से 50 या 68 से 80 या 40 से 80 या 60 से 98। तो यहाँ पे साथियों अगर आप देखेंगे तो इसका उत्तर हो जाएगा डी, 60 से 98%। सबसे ज्यादा की बात की जाए किसमें होती है जल की मात्रा, तो वो होती है साथियों मूली में। किसमें होती है? मूली में इसकी मात्रा अधिक होती है। आगे देखते हैं, निर्णय लेने की प्रक्रिया में पर्यावरण के मानस मानचित्र के महत्व को किसने पहली बार दिया है? यानी कि पर्यावरणीय मानचित्र की बात कर रहे हैं तो इसको कौन दिया था? एस जे गोल्ड ने दिया था। नीचे दो कथन कारण दिए गए हैं, इसको पढ़ करके उत्तर देना है कि पृथ्वी पर आने वाला जो ज्वार का अधिकतम प्रतिशत है वह सूर्य की तुलना में चंद्रमा द्वारा अधिक उत्पन्न होता है। तो ये बात सही है, चंद्रमा अधिक उस पर जो है गुरुत्वाकर्षण लगाता है। चंद्रमा की तुलना में सूर्य पृथ्वी से ज्यादा समीप है।
तो ऐसा नहीं है साथियों, चंद्रमा से ज़्यादा नज़दीक सूर्य नहीं है, बल्कि सूर्य से ज़्यादा नज़दीक चंद्रमा है। तो ये वाला गलत हो गया, यानी कि ये सही है और आर गलत है। ये सही है परंतु आर गलत है, ये वाला आपका आंसर हो जाएगा। सिराको क्या है? एक द्वीप है, एक ये पक्षी है, एक स्थानीय हवा है या एक ज्वालामुखी है। तो एक स्थानीय हवा है साथियों, जो कि अफ्रीका का आप देखेंगे ये मैप है, इधर से इधर की तरफ प्रवाहित होता है और भूमध्य सागर से प्रवाहित होते समय जलवाष्प ग्रहण करता है, इटली वगैरह में वर्षा करता है, जो कि रक्त वर्षा के नाम से भी जानी जाती है। ध्रुवों की ओर ट्रोपोपाज की ऊंचाई क्या होती है? बढ़ती है या स्थिर रहती है या घटती है या एक बिंदु पर अस्थिर रहती है। तो यहाँ पे देखिएगा, जैसे यह जीरो डिग्री है और यहाँ पे ये है 90 डिग्री। जीरो डिग्री पर ट्रोपोपाज जो कि ट्रोपोस्फीयर होता है, यानी कि क्षोभमंडल होता है, इसकी हाइट जो होती है 18 किलोमीटर तक होती है। और यहाँ पर 90 डिग्री पे अगर आप देखेंगे ध्रुवों पर, तो ध्रुवों पर इसकी ऊंचाई होती है ट्रोपोस्फीयर की ये 8 किलोमीटर, सॉरी इसकी हाइट होती है 8 किलोमीटर तक, यानी कि यहाँ पे 18 किलोमीटर और यहीं अगर यहाँ पे देखते हैं तो ये 8 किलोमीटर है। और ये 8 किलोमीटर को आप देखेंगे इधर से इधर की तरफ लाने में ये नीचे की तरफ जा रहा है। और इसके बाद ट्रोपोस्फीयर के बाद एक ऐसा मंडल मिलता है जिसमें तापमान में कोई परिवर्तन नहीं होता है, चाहे बढ़ने के लिए देखा जाए चाहे घटने के लिए। तो इसी को क्या कहा जाता है? ट्रोपोपाज मंडल कहा जाता है। ये ट्रोपोपाज क्या हो रहा है, इधर से इधर की तरफ आने पर ये नीचे की तरफ जा रहा है, यानी कि घट रहा है। बढ़ती है, स्थिर रहती है, घटती है तो घटती है। ठीक है, आगे हम लोग देखते हैं हाथी अगार और इसके बाद उसकी अवस्थित की, कहाँ पे कौन से हाथी अगार अवस्थित हैं। तो अगर से कुमेंग की बात करते हैं तो ये मेंग सेंग चेंग ये जितने भी आएंगे ये कहाँ पे आते हैं, ये पूर्वोत्तर में आते हैं, तो इसको यहाँ पे लगाइएगा। नीलांबर की अगर बात करते हैं तो नीलांबर जो हो जाएगा ये हो जाएगा केरल पे। सिंहभूमि की बात करते हैं तो ये आपका हो जाएगा झारखंड में। और गारो हिल मेघालय में, ये आप जानते ही हैं। यानी कि पहले का चौथा, दूसरे का दूसरे का तीसरा और तीसरे का पहला और चौथे का दूसरा, तिरालीस बारह, तिरालीस बारह आपका आंसर हो जाएगा। आगे हम लोग बढ़ते हैं। उस भारतीय पत्तन की पहचान कीजिए जिसे सर्वोत्कृष्ट प्राकृतिक बंदरगाह कहा जाता है और जहां पेट्रोलियम, उर्वरक, रासायनिक और मशीनरी आदि के आयात में अग्रणी कार्गो ट्रैफिक है। तो वो कौन सा है? कोलकाता है, चेन्नई है या न्यू तूतीकोरिन है या विशाखापत्तनम है। तो इसमें विशाखापत्तनम आपका सही हो जाएगा।
आगे देखिएगा, कथन कारक से संबंधित दिया गया है। केरल में साक्षरता भारत में सबसे अधिक है। केरल की जो साक्षरता है साथियों वह भारत में सबसे ज्यादा है, ये बात सही है। दिया गया भारत में सबसे कम शिशु मृत्यु दर केरल में है, तो ये भी बात सही है। ये कह रहा है कथन और ये कह रहा है कारण। कारण बता रहा है कि शिशु मृत्यु दर कम है, इसीलिए जो है साक्षरता की बात कर रहा है कि ठीक ठाक है, तो ये बात गलत है। बातें दोनों सही हैं लेकिन व्याख्या नहीं सही है। आगे देखेंगे, भारत में लौह अयस्क उत्पादन के विषय में निम्न कथनों को पढ़िए तथा नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए। भारत लौह अयस्क का निर्यातक है, भारत लौह अयस्क का आयातक है, भारत का लौह अयस्क उत्पादन ह्रासमान है या भारत का लौह अयस्क उत्पादन वृद्धमान है। इसमें देखिएगा भारत का लौह अयस्क निर्यातक है तो ये बात सही है। भारत लौह अयस्क का आयातक है, आयात नहीं करता है। झारखंड से कितने लौह अयस्क निर्यात कर दिए जा रहे हैं इसको जापान वगैरह को। और इसके बाद भारत का लौह अयस्क उत्पादन ह्रासमान है, ह्रासमान भी नहीं है, वृद्धमान ही है। भारत का लौह अयस्क उत्पादन वृद्धमान है, तो ये बात सही है। यानी कि एक और चार, एक और चार आपका सी वाला आंसर सही हो जाएगा। बाण सागर परियोजना स्थित है बिहार में, मध्य प्रदेश में, उड़ीसा में, उत्तर उत्तर प्रदेश में। तो ये उत्तर प्रदेश की और मध्य प्रदेश की और बिहार की, ये तीनों की परियोजना है जो कि मध्य प्रदेश में स्थित है। और ये नदी जो है ये सोन नदी है, इसी पर ये स्थित है। आगे देखिएगा जलप्रपात और नदी का नाम। जलप्रपात जैसे जोंग जलप्रपात अगर देखते हैं आप तो ये कहाँ पर स्थित है साथियों? जोंग जलप्रपात आपको मिल जाएगा शरावती नदी पर। कहाँ पर? शरावती नदी पर। इसके अलावा दूध सागर आपका मांडवी पे, शिव समुद्रम कावेरी पे और दुदुमा ये इस पर मिल जाएगा। तो इसका चार तीन एक दो तिरालीस बारह, तिरालीस बारह इसका कौन सा हो जाएगा? सी वाला। आगे बढ़ते हैं। प्रदेश दिया गया है और मृदा का प्रारूप दिया गया है कि कौन सी मृदा कहाँ पे पाई जाती है। तो इसमें आप बताइएगा कि कर्नाटक का पठार जो है यहाँ पे कौन सी मृदा मिलती है। अभी हमने बताया था कर्नाटक वाले में लाल मृदा मिलती है। पाट पठार है, यहाँ पे कौन सी मृदा मिलेगी? लैटेराइट मृदा मिलती है। पाट क्षेत्र यहाँ पे अगर आप देखेंगे भारत में तो ये वाला क्षेत्र पाट क्षेत्र के अंतर्गत आता है। इसके बाद मालवा का पठार अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे मालवा के पठार पे हमने अभी बताया था रेंगुर या काली मृदा मिलती है। उत्तरी सरकार की बात करते हैं तो यहाँ पे जलोढ़ मृदा मिलेगी। तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा? यहाँ पे इसका आंसर हो जाएगा एक का दो, और दो का तीन, तीन का एक और चार का चार, तेईस बारह, तेईस बारह आपका आंसर हो जाएगा, जो कि तेईस बारह नहीं मिल रहा है, तेईस बारह दो बार, तेईस चौदह, तेईस बारह, तभी तो दो कैसे आ जा रहा है। आपका डी वाला आंसर सही हो जाएगा साथियों। आगे देखते हैं लूनी नदी कहाँ गिरती है। तो लूनी नदी साथियों इस तरह से अगर आप देखेंगे तो यहाँ से निकल करके कच्छ के रन में यहाँ पे गिरती है, तो ये आपका कच्छ की खाड़ी हो जाएगा। ठीक है, आंसर आपका कौन सा हो जाएगा, बी। आगे देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा पठार दक्षिण मध्य भूमि का हिस्सा नहीं है? महाराष्ट्र, मालवा, विंध्य और छोटा नागपुर पठार। ये कह रहा है कि दक्षिण उच्च भूमि का हिस्सा नहीं है। दक्षिण और उच्च भूमि का हिस्सा की बात करते हैं साथियों, तो इसमें आपका उत्तर हो जाएगा मालवा का पठार यहाँ पे है। बाकी विंध्याचल से अगर आप लेते हैं और ये छोटा नागपुर पठार, इसके इधर वाला सब दक्षिण मध्य <clears throat> उच्च भूमि में ही आएगा, मालवा वाला उत्तर सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, सन 2004 में हिंद महासागर की सुनामी के समय भारत के निम्नलिखित स्थानों में से किसके पास मैंग्रोव की प्राकृतिक अग्रिम पंक्ति सुरक्षित नहीं थी? तमिलनाडु में नागापट्टिनम या उड़ीसा में भितरकनिका, तमिलनाडु में पिचावरम, तमिलनाडु में मुथुपेट। तो इसका आंसर क्या होगा साथियों? इसका आंसर हो जाएगा आपका तमिलनाडु में नागपट्टिनम। आगे देखिएगा, दक्षिण गंगोत्री क्या है? दक्षिण गंगोत्री की बात अगर करते हैं साथियों, जैसे उत्तर गंगोत्री की अगर बात करते हैं तो यहाँ हिमालय पे है, तो वैसे ही हिमालय पर जो है वो है बर्फ, यहाँ पे बर्फ मिलता है। वैसे दक्षिण गंगोत्री की बात करते हैं आप तो यहाँ अंटार्कटिका पे भी मिलता है बर्फ, इसलिए इसको दक्षिण गंगोत्री का नाम आप दे सकते हैं। तो दक्षिण गंगोत्री क्या है? दक्षिण गंगोत्री साथियों इसमें आप देखिएगा प्रायद्वीपीय भारत की एक नदी है, युद्धक जलपोत है, हिमालय स्थित कोई झील है या अंटार्कटिक में स्थापित भारतीय वैज्ञानिक अनुसंधानों का अस्थायी केंद्र है। तो ये आपका अंटार्कटिक में स्थित वैज्ञानिक अनुसंधान केंद्र है साथियों। आगे देखिएगा, इसमें यदि अनुसंधान की बात की जाए साथियों, दक्षिण गंगोत्री के अलावा दो और भी हैं। दो और का मतलब यहाँ पे एक मैत्री है, एक मैत्री है, सॉरी सॉरी सॉरी, ये दक्षिण गंगोत्री एक हो जा रहा है, एक तो हो गया ये, तो ये हो गया, और इसके बाद दूसरा आपका हो जाता है मैत्री, और तीसरा आपका हो जाता है भारती। इस तरह से तीन आपको मिल जाते हैं। आगे देखिएगा, निम्नलिखित में कौन भारत के सबसे दक्षिणी स्थान को इंगित करता है? द इंदिरा पॉइंट या कन्याकुमारी या नागरकोइल या रामेश्वरम। तो इसमें साथियों अगर आप देखेंगे भारत का मैप, तो भारत का मैप इस तरह से ये ड्रा किया जाता है और इस तरह से ये बनता है। तो यहाँ पे आपका होता है कौन सा, ये इंदिरा पॉइंट, और कन्याकुमारी आपका आता है यहाँ पे। तो इसमें सबसे नीचे कौन सा है दक्षिण में, तो ये आपका मिलता है दक्षिणी स्थान कौन सा होगा, ये इंदिरा पॉइंट हो जाएगा। ठीक है, सोलह का कौन सा हो जाएगा आंसर, ए हो जाएगा। <coughs> सॉरी, इसके स्थान की अगर बात करते हैं अक्षांशीय, तो इसका जो अक्षांशीय विस्तार है वो छः डिग्री पैंतालीस मिनट नॉर्थ है। नेक्स्ट है, छिछली लैगूनों वाले लघु एटालों की श्रृंखला को क्या कहा जाता है? फरोस या सेप्टा या प्लाया या सालीनास। तो इसका आंसर क्या होगा साथियों, छिछली लैगूनों वाले लघु एटालों की श्रृंखला को क्या कहा जाता है? तो इसमें हो जाएगा साथियों फरोस। क्या हो जाएगा? फरोस। महत्वपूर्ण प्राकृतिक संसाधनों के गुणात्मक वितरण मानचित्र की सहायता से किसने योजना प्रदेश का सीमांकन किया? किसने योजना प्रदेश का सीमांकन किया? तो इसका आपका हो जाएगा L S Bhatt, B L S Prakash Rao. Next है, विश्व में कोको का सबसे बड़ा उत्पादक प्रदेश कौन सा है? ब्राजील, गिनी तट, मालाबार तट और पूर्वी अफ्रीका पठार। तो साथियों यहाँ पे कोको कहता है तो आप इसका आंसर अलग मानिएगा काफी से। कोको की जब बात करेगा तो अफ्रीका पे आप आ जाइएगा और यहाँ पे काफी की बात करता है तो ब्राजील पे। तो कोको की अगर बात करता है तो अफ्रीका के कहाँ पे आ जाएगा? गिनी वाले तटवर्ती क्षेत्र में आ जाएगा। इसका आंसर बी आ जाएगा। वह स्थान जहां वर्षा दो सेंट, दो सौ सेंटीमीटर होती है, तापमान 25 डिग्री सेल्सियस रहता है और जिसकी भूमि ढाल हो, युक्त होती है, किसकी खेती के लिए उपयुक्त होगा? तो यहाँ पे काफी दिया गया, तंबाकू, चावल और चाय दिया गया है। तो इसमें साथियों जो सबसे ज्यादा वर्षा वाली हो और सबसे ज्यादा ढाल वाली हो, वह सर्वाधिक वर्षा और सर्वाधिक ढाल वाली स्थान काफी के लिए उपयुक्त होती है। निम्नलिखित में से कौन सी फसल अंतरराष्ट्रीय व्यापार में कुल उत्पादन की दृष्टि से कम किया जाता है? यानी कि उत्पादन जितना होता है, मान लीजिए 100 टन इसका उत्पादन हो रहा है तो इसका कम ही भाग निर्यात किया जाता है, इसका दो चार परसेंट ही इसका निर्यात किया जाता है। तो वह कौन सी है? चावल है, काफी है, रबर है या गेहूं है? तो काफी आप देखते होंगे खूब निर्यात किया जाता है। रबर जहाँ पे होता है उसका भी निर्यात कर दिया जाता है, कितना यूज करेंगे। गेहूं जो है, गेहूं भी काफी निर्यात किया जाता है। चावल जो होता है साथियों, ये चावल जहाँ पे भी होता है वहाँ पे जनसंख्या पॉपुलेशन जो अगर देखेंगे तो बहुत ज़्यादा होती है, तो ये चावल का उत्पादन जो होता है वहाँ के जनसंख्या के लिए ही उपयोग में ज़्यादा ली जाती है, वो निर्यात कम की जाती है। चावल की फसल की खेती डॉट डॉट का उत्पादन करती है, कौन से गैस का? S O two, C H four, C F C या सी ओ टू? तो यहाँ पे मीथेन का उत्पादन करती है। निम्नलिखित में से किस देश की स्थानांतरण कृषि को तमराई के नाम से जाना जाता है? श्रीलंका, म्यांमार, फिलीपींस और थाईलैंड। तो इसमें किसका हो जाएगा? आपका थाईलैंड हो जाएगा। श्रीलंका में क्या कहते हैं? श्रीलंका में चेन्ना कहा जाता है। अर्थव्यवस्था का कौन सा खंड टिकाऊ आर्थिक विकास के लिए सबसे कम आवश्यक है? तो कौन सा होगा? प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक या चतुर्थक? तो इसमें आपका आ जाएगा चतुर्थक। चतुर्थक में कौन आते हैं? ये जो कि हायर क्लास के लोग होते हैं, बिजनेसमैन या ये सभी जो होते हैं जो डिसीजन लेने वाले होते हैं। तो डिसीजन कुछ टाइम के लिए ना भी लिया जाए, बड़ा बड़ा डिसीजन, जैसे आप देखेंगे जो पहली अर्थव्यवस्था, प्राथमिक अर्थव्यवस्था पर निर्भर जो भी आप देखेंगे देश होते हैं, वहाँ पे अगर कोई बहुत ज़्यादा वो नहीं हो, बड़े बड़े लोग बिजनेसमैन, तो भी वहाँ की अर्थव्यवस्था चल रही होती है। लेकिन अगर से प्राथमिक को हटा दिया जाए, द्वितीयक तृतीयक को हटा दिया जाए, तो ये लोग डिसीजन लेते रहें, चतुर्थक वाले कुछ नहीं कर सकते हैं। तो इसलिए यहाँ पे आप देखेंगे अर्थव्यवस्था का कौन सा खंड टिकाऊ आर्थिक विकास के लिए आवश्यक है, तो प्राथमिक खंड जो होगा यहाँ पे आप देखेंगे, सॉरी सबसे कम आवश्यक कहा जा रहा है, सबसे कम आवश्यक है, तो ये जो होगा आपका यही चतुर्थक हो जाएगा। बाकी ये सभी प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक जो होंगे ये आवश्यक होंगे, अधिक आवश्यक होंगे। अर्थव्यवस्था का साधारण मॉडल आधारित होता है। साधारण मॉडल किस पर आधारित होता है? निर्णय लेने वाले तत्वों के समूह पर, परिवहन जाल पर, पर्यावरण पर, अंतरराष्ट्रीय व्यापार पर। तो 125 का क्या आंसर हो जाएगा आप बताइएगा साथियों। लास्ट प्रश्न है, इसका आंसर आपको बताना है। आपने मित्रों अभी भी अगर Gyanalay चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ Gyanalay चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको वो सब कुछ वीडियो मिलते हैं जो आपकी तैयारी के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखती हैं। तो इसलिए आपसे पुनः रिक्वेस्ट है कि आपने अभी भी Gyanalay चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ Gyanalay चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए। चलिए इसका आंसर हम लोग देख लेते हैं कि अर्थव्यवस्था का साधारण मॉडल किस पर आधारित होता है। तो साधारण मॉडल, जो भी अर्थव्यवस्था का मॉडल निर्धारित होगा वह निर्णय लेने वाले तत्वों के समूह पर निर्भर होता है, ना कि परिवहन जाल, पर्यावरण या अंतर्राष्ट्रीय व्यापार पर होता है। तो उम्मीद करते हैं साथियों ये आपको सेशन बहुत अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो आप अपने दोस्तों तक शेयर करने में मेरा जो है सहयोग जरूर करिएगा। और इस वीडियो को लाइक नहीं किए तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा साथियों। चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए साथियों आप हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और मेहनत से पढ़ते रहिए। नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।